प्यारे साथियो नमस्कार दोस्तो आप लोगे बहुत कमेंट्स आ रहे हैं कि सर आपने सहीद अमरितपाल के उपर कोई भी वीडियो नहीं बनाया दोस्तो सबसे पहले तो मैं बगवान से गुजारिश करता हूँ बगवान से प्रार्थना करता हूँ कि सहीद अमरितपाल की आत्मा को शांती दे दूसरा दोस्तो तेरा तारिक्षे में कुछ काम में बीजी था तब यह ठीक नहीं थी इसलिए मैं कोई भी वीडियो नहीं बना पाया मैं कल ही घर वापस आया हूँ तो अब वीडियो बनाएंगे देखिए सहीद अमरितपाल को सहीद का दरजा नहीं दिया गया यह बहुत ही सरमनाक बात है इसे बड़ी और सरम की क्या बात होगी एक 18 साल की उमर में लड़का आर्मी के अंदर बरती हो जाता है और एक साल के अंदर अंदर ट्रेनिंग करने के अंदर यूनिट में जातते ही सहीद हो जाता है और फिर उसको सहीद का दरजा नहीं दिया जाता अगने वीर योजना जब से लागू किया इसका शुरू से ही विरोध किया जा रहा है और इसके अंदर कौन सी-कौन सी पोलूशिया बनाए गई है कौन से कौन से नियम कानून बनाए गए है वो किसी को भी नहीं पता अभी कुछ दिन पहले करीब 20-22 लड़कों को ट्रेनिंग से भार कर दिया गया उनको घर बेज दिया गया ये बोल के कि आप लोग 30 दिन से ज़्यादा एडमिट रह चुके हो ट्रेनिंग से भार रहे दे तेखी पहले क्या होता था एक बार आप भरती दफस्तर से चले गए हो आर्मी के लिए तो जिस दिन आप भी आरो भरती दफस्तर से आउट होते हो उसी दिन से आर्मी की जिम्मेवारी है आप एक सरकारी करमचारी हो जाते हो कुछ भी होगा आपको पूरी फैसलिटी मिलेगा लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं बताया गया है इसके अंदर तो जब उन लड़कों को भी नहीं पता था ट्रेनिंग के दोरान ये बिलकुल नॉर्मल है कि किसी का पैर फ्रेक्चर हो जाना है किसी के हाथ फ्रेक्चर हो जाना है किसी को पीलिया हो जाना कोई ने कोई बिमारी लग जाती है क्योंकि ट्रेनिंग के अंदर ज़्यादा भागा दोरी होती है और सभी नए लड़के होते हैं समझ होते हैं ज्यादा पानी नहीं पी पाते हैं इसलिए पी लिया हो जाता है पैरों के अंदर फ्रेक्चर वगरा हो जाता है तो उनको एडमिट करा दिया जाता है फिर जैसे वह ठीक हो जाते हैं अगर ज्यादा दिन एडमिट रह गा तो उनको शिक लिए जिसको बिमारी की चुटी बोला जाता है कुछ दिन घर पे रेश्ट करके 20-25 दिन फिर वो ट्रेनिंग सेंटर में जाते हैं। और दोबारा से ट्रेंग जुवायण कर लेते हैं लिकिन उस कोर्स के साथ लेते, पिछली जो ट्रेंग के साथ सुरू हो जाते हैं। प्योक्कि देखें, वहां सब्तों के हिसाब से ट्रेनिंग होती है, माली जी उसका साथ सब्ता ट्रेनिंग चला गया और फिर वो बिमार हो गया, तो उसके साथ वालों का था, जब तक 10-11 वीक चले जाएंगे ट्रेनिंग करते हो, तो जो पिछला बेच है, जिसका के दोरान अप्सेंट रहता है तो उसको बाहर कर दिया जाएगा और ऐसा किया भी यह बिलकुल नियम गलत है यह बरती से पहले बताना चाहिए था दूसरा बोलते हैं कि अगनी वीरे कॉंट्रेक्ट है चार साल का उसको सहीद का दर्जा नहीं मिलेगा अरे भाई वो कोई वह यह विवर्दी मिलेगा तो भी हम आर्मी ज्वैन करेंगे यह तो चार साल है लेकिन उनके साथ इतना बुरा बरताव किया जा रहा है और फिर अभी आर्मी ने बोल दिया कि यह जो अमरित पाल है इसने आत्य में तैकी है इसने खुद को गोली मारी है अगर उसने खुद को गोली मारा होता तो पहले डिकलेर क्यों किया और खुद को गोली मारने में और दूसरे से गोली लगने में बहुत अंतर होता अगर अमरित पाल ने खुद को गोली मारा तो बिल्कुल बैरल स्टाके मारा होगा उसने बोले माथे में अगर गोली मारी है उसने तो उसका पू क्यों करेगा उलड़का खुद कुशी क्यों करेगा अच्छे गर का लड़का था उसकी सिस्टर भी कनाड़ा में पड़ रही है अपने मर्जी से होगा था कोई दबाव नहीं था और अगर उसको लगता था आर्मी की नोकरी ठीक नहीं तो अभी छुटी जाने वाला था फिर डिश्चार्ज दे दे जहता या चार साल के बाद आउट हो जाता तो यह बिल्कुल गलत कहना है कि उसने आध्य मेट्य की है यह सब केस को दबाया जा रहा है और अगर यह ऐसी प्लोशी है कि इनको सहीद का دर्जा नहीं दिया जाएगा इनको कुछ भी नहीं दिया ताकि माबाप सोच समझ के अपने पच्चे को बेजें देखिए हम सब जितने भी आर्मी के अंदर है कोई नेता का लड़का नहीं आता कोई अफसर का लड़का जवान में भरती नहीं होता कोई बिजनिसमेन का नहीं होता हम सब गरीब परिवार्श हैं किसान के बेटे हैं मजदूर के बेटे हैं रैडी वालों के बेटे हैं हम सब बिलकुल नौर्मल परिवार से आते हैं आर्मी के अंदर और फिर गड़ Изबीटे और Thank The पहले जानकारी दे दी जाती है पुली स्टेशन में और वहां जो घर के आज पास आर्मी होती है उसको बता दिया जाता है ये प्रोसीजर है इसका लेकिन किशी को भी नहीं बताया शिता उसके घर एंबुलेंस में ले गए उसके सरीर को और उदर शौंप के आगे तो ये दो दिशिजन लिया जाता है अगर उसकी इंकवारी बैठा दी थी तो अब कैसे बोल दिया कि उसने आत्यमत्या की है अगर उस वक्त तक कलियर नहीं हुआ था कि उसने आत्यमत्या की है या ने की है तो उसका सहीद का दरजा देना चाहिए था उसको तिरंगे में लिपेट के प्रफट के आऊं ठीग एंगे में लिपट के आऊं यह हर सैनिक का सपना होता है लेकिन उसने साधत दे दी लेकिन उसके साथ गोवर्मेंट ये तो अच्छा है पंजाब गोवर्मेंट का जिसने उसके परिवार वालों को एक क्रोड का चेक दिया बगवंत मान जी ने हम उस म बच्चे की लेकिन जितना और वगवंत मान जी शेवां उनोंने किया है तो दोस्तों देखिए ये अगणीवीर के अंदर और क्या-क्या पोलेशियां अभी तक किसी को भी नहीं पता यह अगनी पहला सईद हुआ है अगनीवीर पहला अगनीवीर सईद हुआ तो बोद दि दिखाने चाहिए ना बताने चाहिए तभी तो किसको अगनीवीर में आना है किसको नहीं आना ये सब पहले दिखाना चाहिए तो दोस्तों देखते हैं भी अगनीवीर के अंदर और क्या-क्या नियम है अभी तक किसी को नहीं पता कि अगनीवीर के अंदर नए-नए क्या-क्या नियम बनाए गए है